बिहार में कोरोना संकट के बीच डीएमसीएच के औषधि विभाग के विभागाध्यक्ष ने पत्र लिखकर उन्हें पदमुक्त कर देने की मांग की है। विभागाध्यक्ष ने प्रिंसिपल को पत्र लिखकर कहा है कि औषधि विभाग में कोरोना को लेकर आपातकाल जैसी स्थिति है। ऑक्सीजन के लिए मैं बार बार अधीक्षक, जिलाधिकारी, कोविड सेल को सूचना देता रहा हूँ, लेकिन समस्या का कोई भी सार्थक निदान अभी तक नहीं हुआ है। इसलिए अनुरोध है कि बिहार सरकार स्वास्थ्य विभाग की ओर से दिए गए अधिकार को उपयोग करते हुए मुझे विभागाध्यक्ष के पद से हटाया जाए और विभाग का काम सुचारू रूप से चलाने के लिए किसी और सक्षम पदाधिकारी को नियुक्त किया जाए। अब इस मामले पर बिहार की सियासत गर्मा गई है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री nitish kumar से स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे को बर्खास्त करने की मांग की है। उन्होंने हैशटैग ResignMangalPandey का इस्तेमाल कर ट्वीट करते हुए एनएमसीएच के अधीक्षक और अब डीएमसीएच के औषधि विभाग के विभागाध्यक्ष द्वारा पदमुक्त किए जाने की मांग करने के बाद नीतीश सरकार पर हमला बोला है। तेजस्वी ने लिखा है, क्या nitish kumar जी कभी इनकार करेंगे? एनएमसीएच के निदेशक ने पद छोड़ने की पेशकश की थी और अब डीएमसीएच के प्रमुख ने भी संसाधनों की कमी के लिए अलार्म उठाया है और इस्तीफे की पेशकश की है। स्वास्थ्य मंत्री एक पूर्ण आपदा है और अब उन्हें इस पद पर बने रहने का कोई अधिकार नहीं है। उन्हें जल्द से जल्द बर्खास्त कीजिए। इसके साथ ही उन्होंने हैशटैग ResignMangalPandey का भी इस्तेमाल किया है। आपको बता दें कि शुक्रवार की देर शाम twitter पर हैशटैग ResignMangalPandey ट्रेंड कर रहा था। स्वास्थ्य मंत्री की कार्यशैली से नाराज लोग उनका इस्तीफा मांग रहे थे। तेजस्वी यादव ने भी ट्वीट कर सीधा मुख्यमंत्री से मंगल पांडे को स्वास्थ्य मंत्री के पद से बर्खास्त करने की मांग रखी। गौरतलब है कि डीएमसीएच मिथिलांचल का सबसे बड़ा अस्पताल है, जहां फिलहाल कोरोना के मरीजों का इलाज किया जा रहा है। अस्पताल में आसपास के जिले जैसे सुपौल और सहरसा के लोग भी कोरोना संक्रमित होने के बाद इलाज कराने पहुंच रहे हैं। इसी बीच औषधि विभाग के विभागाध्यक्ष की ओर से लिखे गए पत्र ने अस्पताल की विधि व्यवस्था पर बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया है। प्रचार को लिखे गए पत्र में औषधि विभाग के विभागाध्यक्ष ने कहा, औषधि विभाग में कोरोना को लेकर इमरजेंसी जैसी स्थिति है। सैकड़ों मरीज वार्ड में या तो कोरोना से या अन्य बीमारी से पीड़ित होकर भर्ती रहते हैं। अपने सीमित अधिकार और सीमित संसाधन के तहत औषधि विभाग के सारे डॉक्टरों, पीजी छात्रों और अन्य कर्मचारियों को उनके कार्य क्षमता के अनुरूप काम पर लगाया गया है। फिर भी जिलाधिकारी और अन्य स्रोतों से मेरे कार्यक्षमता को लेकर असंतोष जाहिर किया जाता है। उन्होंने कहा कि ऐसी परिस्थिति में विभागाध्यक्ष का काम एवं कोविड वार्ड का पूरा देख रेख सीमित संसाधनों के तहत पूरा नहीं किया जा सकता है। इस महामारी और आपातकाल में ऑक्सीजन की सप्लाई और मैन पावर की उपलब्धता कराना अस्पताल अधीक्षक और प्रचार का काम है, लेकिन ऑक्सीजन की आपूर्ति नहीं होने पर विभागाध्यक्ष को ही दोषी ठहराया जाता है। ऑक्सीजन के सप्लाई का आदेश अधीक्षक देते हैं और संवेदक उसकी पूर्ति करते हैं। बढ़ते मरीजों की संख्या को देखते हुए उस अनुपात में ऑक्सीजन की आपूर्ति नहीं होने के कारण अधीक्षक या संवेदक ही बता सकते हैं, जिस पर मेरा कोई नियंत्रण नहीं है। छह मई की रात में औषधि विभाग में ऑक्सीजन की भारी कमी हो गई और जब मुझे लगा कि ऑक्सीजन के अभाव में औषधि विभाग में बहुत सारे मरीज दम तोड़ सकते हैं तो ऐसी स्थिति में मैंने अधीक्षक और प्राचार्य को त्राहिमाम संदेश भेजा, फिर भी ऑक्सीजन की आपूर्ति नहीं हुई। औषधि विभाग के विभागाध्यक्ष ने लिखा कि मैंने उप विकास आयुक्त को कॉल कर इसकी सूचना दी और उनसे अनुरोध किया कि कोविड वार्ड में ऑक्सीजन सिलेंडर है, उसे तत्कालिक औषधि विभाग में भेजकर इस समस्या का समाधान निकाला जाए। उप विकास आयुक्त ने अपने आदेश से ऑक्सीजन की आपूर्ति करवाया, जिससे मरीजों की जान बचाई जा सकी। इसके अलावा ऑक्सीजन के लिए मैं बार बार संदेश अधीक्षक जिलाधिकारी को व्हाट्सएप देता रहा, परंतु समस्या का कोई भी सार्थक निदान अभी तक नहीं हुआ है। इसलिए आपसे अनुरोध है कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा दिए गए अधिकार को उपयोग करते हुए मुझे विभागाध्यक्ष के पद से हटाया जाए और विभाग का कार्य सुचारू रूप से चलाने के लिए किसी अन्य सक्षम पदाधिकारी को इस पद पर नियुक्त किया जाए। आपको बता दें कि इसके पहले अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी को लेकर एनएमसीएच के अधीक्षक डॉक्टर विनोद कुमार सिंह ने स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव को पत्र लिखकर उन्हें पद मुक्त कर देने की मांग रखी थी। अपने पत्र में उन्होंने लिखा था कि संकट बहुत बढ़ गया है, मरीज मरेंगे और सरकार मुझे जिम्मेदार बनाएगी, एक्शन लेगी, इससे पहले मुझे पद मुक्त कर दें।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।